Hello students, NCERT maths class ninth में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 2.4 में प्रश्न क्रमांक 2 हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है, गुणनखंड प्रमेय लागू करके निम्नलिखित स्थितियों में प्रत्येक स्थिति में जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं। तो प्रश्न क्रमांक 2 में हमें तीन प्रश्न दिए गए हैं। ये हमें पी एक्स दिया गया है और ये जी एक्स दिया गया है। ये जो जी एक्स है ये यहाँ गुणनखंड के रूप में है और गुणनखंड प्रमेय हमें लागू करना है। तो जैसा हम शेषफल प्रमेय विधि करते थे बिल्कुल वैसे ही गुणनखंड प्रमेय विधि है। आपको याद होगा कि शेषफल प्रमेय विधि में हम भाजक के बराबर जीरो लेते थे। किसके बराबर जीरो लेते थे? भाजक के बराबर। लेकिन अब हमें करना है गुणनखंड प्रमेय विधि, तो अब हम जी एक्स के बराबर जीरो लेंगे, यानी कि गुणनखंड के बराबर जीरो लेंगे। तो आइए पहला क्वेश्चन करते हैं जिससे आपको पूरा समझ में आएगा। चलिए ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे ये हमें पी एक्स दिया गया है पहला क्वेश्चन, और जी एक्स हमें ये दिया गया है। तो सबसे पहले हम एग्जाम में ऐसा लिखेंगे कि दिया है पी एक्स बराबर, इसके बाद जो हमें जी एक्स दिया है उसको हम लिख लेते हैं। अब हमें गुणनखंड प्रमेय विधि लागू करना है, तो हम हेडिंग डाल देंगे गुणनखंड प्रमेय विधि से। और गुणनखंड प्रमेय विधि का इस्तेमाल करते समय हमें ध्यान रखना है, जब हम शेषफल प्रमेय विधि का इस्तेमाल कर रहे थे तो उसमें क्या करते थे, शेषफल प्रमेय विधि में भाजक के बराबर जीरो लेते थे। लेकिन गुणनखंड प्रमेय विधि में हम जी एक्स के बराबर जीरो लेंगे, यानी कि जो जी एक्स हमें दिया गया है उसका, उसके बराबर हमें क्या लेना है, जीरो। ये गुणनखंड प्रमेय विधि का रूल आपको याद रखना है। शेषफल प्रमेय विधि में भाजक के बराबर जीरो होता था, तो गुणनखंड प्रमेय विधि में जी एक्स के बराबर जीरो होगा। अब ये जो जी एक्स है इसका मान कितना है, देखिए यहाँ पे कितना है, एक्स प्लस एक, तो जी एक्स के नीचे हम लिख देंगे एक्स प्लस एक बराबर कितना आएगा, जीरो। अब ये जो x plus एक है यहाँ से हम x का मान निकालेंगे, तो x बराबर x प्लस वन बराबर जीरो है, तो प्लस वन इस तरफ आ जाएगा तो माइनस वन। ये देखिए तो x का मान कितना आया है, माइनस वन। अब ये जो x का मान है हम यहाँ पी एक्स में रख देंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे x का मान पी एक्स में रखने पर।
चलिए मान रख देते हैं। तो ये हमारा पी एक्स है, आप ऊपर देख सकते हैं कि ये पी एक्स है। तो x का मान कितना है, माइनस वन, तो यहाँ से जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ माइनस वन रख देंगे। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है, p, तो हमने लिखा p, लेकिन कोष्टक में क्या लिखा है, x, तो कोष्टक में कितना लिखना है, माइनस वन, और उसके बाद बराबर फिर दो लिखा है, उसके बाद x घन है, देखिए यहाँ पे x घन है तो x का मान कितना है, माइनस वन, तो माइनस वन का घन कर देंगे यहाँ पे इस तरीके से। प्लस x वर्ग है, देखिए ये है x वर्ग, लेकिन x का मान कितना है, माइनस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन का वर्ग, माइनस दो और x की जगह पर माइनस वन। ये देखिए x था ना, तो x की जगह पर कितना कर दिया, माइनस वन, और फिर आखिरी में माइनस वन। अब इसको सॉल्व करना है तो p माइनस वन बराबर दो है तो दो लिख दिया, कोष्टक का मतलब कोष्टक तोड़ेंगे तो आएगा गुणा का चिन्ह, यहाँ पे माइनस वन पर तीन की घात है, तो जब माइनस के साथ एक हो तो सम विषम देखते हैं। यहाँ पे देखिए तीन एक विषम संख्या है और विषम संख्या है तो माइनस तो आएगा, तो माइनस, अगर सम संख्या होती तो क्या आता, प्लस, लेकिन तीन तो विषम संख्या है, और एक के ऊपर कितने की भी घात हो हमेशा उत्तर एक ही आता है। फिर प्लस है तो प्लस, यहाँ पे देखिए माइनस वन पर सम संख्या की घात है तो ये माइनस प्लस में चेंज हो जाएगा और यहाँ पे एक आ जाएगा। यहाँ पे देखिए एक के ऊपर कोई भी घात नहीं है तो यहाँ पे चिन्हों का गुणा करेंगे, माइनस माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस, और दो एकम दो, और यहाँ पे माइनस वन, ये आखिरी वाला हमने लिख दिया है माइनस वन, तो p माइनस वन बराबर, यहाँ पे ये गुणा का चिन्ह है, बाकी सब प्लस प्लस है तो इसको और हम प्लस में बदल लेंगे, यानी कि इसका गुणा कर देंगे तो दो एकम दो, तो माइनस का दो हो गया, plus one plus two minus one. अब आप यहाँ पे देखेंगे कि p माइनस वन, ये तो हमें आंसर तक लिखते जाना है, माइनस का दो और प्लस का दो कैंसिल हो गया, प्लस का एक और माइनस का एक कैंसिल, तो आंसर कुछ भी नहीं बचा, तो कितना होगा, जीरो। तो अगर यहाँ पे गुणनखंड प्रमेय विधि में ये जीरो आया है, क्या आया है ये जीरो, तो ऐसी स्थिति में हम कह सकते हैं कि अतः जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है, अतः जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है।
तो इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। इसके बाद हम दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। तो अगर हम इसकी बात करें तो पहला क्वेश्चन हमने कर लिया है। अब दूसरा क्वेश्चन हमें दिया गया है पी एक्स बराबर एक्स घन प्लस तीन एक्स वर्ग प्लस तीन एक्स प्लस एक, ये पी एक्स दिया गया है और ये जी एक्स दिया गया है और गुणनखंड प्रमेय लागू करना है। चलिए करते हैं। तो हमने दूसरा प्रश्न अलग से लिख लिया। अब हम इसको लिखते हैं, हल दिया है पी एक्स बराबर। तो सबसे पहले जो हमें पी एक्स दिया गया है हम उसको लिख लेंगे। इसके बाद ये जी एक्स है तो यहाँ पे हम इसको भी लिख लेते हैं। तो जी एक्स बराबर आएगा एक्स प्लस दो। अब हमें गुणनखंड प्रमेय विधि लागू करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे गुणनखंड प्रमेय विधि से। और गुणनखंड प्रमेय विधि का थंब रूल क्या होता है, जी एक्स बराबर जीरो। तो हम यहाँ पे कर दे रहे हैं जी एक्स बराबर जीरो। लेकिन यहाँ पे जी एक्स का मान कितना है, एक्स प्लस दो, तो जी एक्स के नीचे लिख देंगे एक्स प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे प्लस का दो इस तरफ आ जाएगा तो ये एक्स का मान हम यहाँ पे निकाल लेंगे, तो माइनस दो आ गया। तो x का मान कितना है माइनस दो, तो x का मान हम पी एक्स में रख देंगे। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि x बराबर माइनस दो पी एक्स में रखने पर, पी एक्स में रखने पर। चलिए अब हम रख देते हैं। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले p लिखा है तो हमने p लिख दिया, x लिखा है उसके बाद तो x नहीं लिखना है, x का मान कितना है माइनस दो, तो हमने माइनस दो रख दिया बराबर यहाँ पे x घन है तो माइनस दो का घन हो जाएगा, फिर तीन एक्स वर्ग है तो माइनस दो का वर्ग हो जाएगा, फिर प्लस तीन एक्स है तो प्लस तीन एक्स की जगह पे माइनस दो और प्लस एक। तो सीधा सा मतलब है कि जहाँ जहाँ x लिखा हुआ है वहाँ पे हमने माइनस दो रख दिया। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो p minus दो बराबर यहाँ पे माइनस दो का घन है, इसका मतलब क्या हुआ, तो इसके लिए हम यहाँ पे समझ लेंगे माइनस दो गुणित माइनस दो गुणित माइनस दो, इस तरीके से लिखेंगे क्योंकि तीन की घात है। तो अगर हम ध्यान दें तो माइनस माइनस का क्या बनेगा प्लस, लेकिन प्लस माइनस का वापस से माइनस बन जाएगा। और दो का घन है यानी दो दूनी चार और चार दूनी आठ, तो यहाँ पे आ जाएगा आठ प्लस तीन। यहाँ पे माइनस दो का वर्ग है तो माइनस दो को कितनी बार लिखेंगे, दो बार। तो वैसे भी प्लस का फोर आएगा क्योंकि माइनस दो गुणित माइनस दो, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस और दो दूनी चार। लेकिन यहाँ पे तीन था और ये इसका आंसर आ रहा है चार, लेकिन ये ब्रैकेट में था इसलिए गुणा का चिन्ह लगा के चार लिखेंगे।
इसके बाद यहाँ पे चिन्हों का गुणा पहले करेंगे, प्लस माइनस का क्या हो जाएगा माइनस, और तीन दूनी छः और प्लस एक, ऐसे करना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो p minus दो बराबर माइनस आठ, इसका गुणा कर लेते हैं पहले, चार तिया बारह और माइनस छः प्लस एक, तो p minus दो बराबर, यहाँ पे देखिए माइनस आठ और माइनस छः, माइनस माइनस के पहले जोड़ लेते हैं फिर प्लस प्लस के जोड़ देंगे, तो माइनस आठ और माइनस छः, आठ छः चौदह, तो माइनस का चौदह होगा और प्लस का कितना बारह और एक तेरह, प्लस का कितना होगा तेरह, तो यहाँ पे माइनस का एक बच जाएगा, तो p minus दो बराबर माइनस एक। तो ये जीरो नहीं आया है, अतः जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है, क्योंकि माइनस एक बराबर नहीं है जीरो। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो अतः जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड नहीं है। Thank you.